दोस्तो अगर आपके घर में भी वाई फाई लगा हुआ है और आप वाई फाई का स्पीट चेक करना चाहते हैं कि आपका जो घर में वाई फाई है वह कितने स्पीट में चल रहा है यानि कि जो आपको MBPS मिला हुआ है क्या उतने स्पीट में चल रहा है या कितने स्पीट में आपका Wi-Fi network चल रहा है तो हम mobile से कैसे check करेंगे आज की इस वीडियो में बताएंगे तो दोस्तों देखिए सबसे पहले तो आप देखिए कि मेरा Wi-Fi का यहाँ पर आपको चित्र दीख रहा है और हम अपने Wi-Fi के speed को check करेंगे तो सबसे पहले आपको अगर check करना है तो सबसे पहले आप Wi-Fi से connect हो जाईएगा और connect होने के बाद में आपको करना क्या है कि इस वीडियो को like नहीं किए तो वीडियो को like और चैनल को subscribe नहीं किए तो चैनल को जिरू subscribe कर लीजिएगा ठीक है उसके बाद में आप आपको Google पे जाना है Google पे search करना है search में लिखना है दोस्तो आपको speed test यह लिखना है speed test बस लिखकर आपको search कर देना है अब दोस्तो जैसे speed test लिखेंगे तो ऐसा interface आएगा यहाँ पर आपको run speed test का option दिखेगा इसके उपर में click कर देना है अब दोस्तो जैसे इसके उपर में click करोगे तो देखोगे कि देखें यहाँ पर अभी केता चल रहा है यहाँ पर देखें 44, 44, 44, 44, 44 क्योंकि यहाँ पर मेरा जो downloading speed है 44 mbps speed में चल रहा है और uploading speed 40 mbps 41, 42 ही हो रहा है uploading speed है ऐसे हमारा ATL Extreme Fiver है मेरा प्लान है 40 mbps speed तो हमें 40 से उपर ही मिल रहा है 44, 42 तो अगर आपका प्लान जो भी होगा उसी साब से आप इस तरीके से चेक करना आपको पता चल जाएगा कि आपका speed क्या चल रहा है अगर speed कम चल रहा है तो आप जो भी आपका वाइफाई होगा उसे कंप्लेन करकर अपने speed को आप सही भी करवा सकते हो तो आज किस वीडियो में आपको यही बता रहा था कि घर में लगे वाइफाई के speed को कैसे चेक रहे वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चनल को सस्क्राइब जरूर कर लेजिएगा